अपने चैनल में आपको बहुत बहुत स्वावत करती हूं आज हम जो डिसकस करने जा रहे हैं या मैं आपको जो जान करी देने जा रही हूं वो एक बहुत ही उपयोगी जान करी है और यह है अजाद रेश्टा इंडिका के बारे में यह नाम से आपको लगा होगा कि यह हुमेपाथी में भी यूज किया जाता है यह जो प्राव पेर है यह ब्रक्ष है यह गुणों से भदपूर है इसके अनलिमिटेड और शदीग गुण है और इनी गुणों के कारण इसे अपना ध्यान समस्त विश्व की तरफ खीचा है और इसी लिए इसके उपर बेरियस स रसोचे हैं जिनसे कि इसके बहुत सारे और भी मेडिसिनल यूज इस सामने आए हैं और जिसके कारण इसको आईरुवेड में तो यूज किया ही जाता था साथी में होमेपथी में यूनानी में और modern system of medicine में भी इसका यूज किया जा रहा है तो चलिए हम देखते हैं कि इस चैसले कही प्रति है, हम भारशें करते हैं, हुआ प्रतिया अगरप्र सृप्रति आए बुरा करते हैं इसको पॉर्षिण के इरप्शन होते हैं तो उसको कहा जाता था नीम की पत्तियां चबाई जाएं या फिर उसको कहा जाता था कि उसके उपर नीम के पत्तों का लेप लगा लिया जाए तो हम जानते थे कि इसमें ओशिदी गुण है अब जो रिसोर्चिस आ रही हैं उन्होंने इसको प्रूब कर दिया कि वाकई इनमें ये सारे गुण है सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या क्या जो ओशिदी गुण है इसको एंटी बैक्टीरियल मेडिसिन के रूप में चाना जाता है याने कि ये बैक्टीरियास की ग्रोथ को कम करती है उनको रोकती है और bacteria को पनपने नहीं देती इसलिए हम इसका जो use है वो preventive यहने की रोकने के लिए करते हैं और साथ साथ में treat करने के लिए भी करते हैं जैसे कि आपको मालूम है कि bacterial interactions skin में भी हो सकते हैं जो boys होते हैं, carbuncles होते हैं, episodes बगरा हो जाते हैं वो सारे के सारे bacteria की वजब से होते हैं या आप जैसे देखेंगे कि throat होता है, इसमें भी bacteria का रोल होता है और भी बिवरेने प्रकार की जो बिमारिया होती है इसके अलावा, यह जो medicine है, इसमें यह anti-fungal के रूप में भी use की जाती है या आपको मालम है, fungus भी skin को affect करती है, skin पर दाद खाच चादी पैदा करती है तो यह जो है, research and studies बताती है कि यह anti-fungal medicine के रूप में भी इसका use किया जात सकता है anti-viral medicine के रूप में भी यह काफी उप्योगी पाई गई है इसका जो एक और use है, वो है कि जो हमारा liver organ है, बहुत महत्पून organ है और यह जो है, बहुत सारे vital function करता है हमारे शरीर के जो हम भी toxic या harmful या poisonous substances अपने अंदर लेते हैं उनको detoxify करके उनको शरीर को उप्योग के लायक बनाता है तो इसका जो रोल है, वो है hyperto protective यानि कि liver कर के लिए protection का काम कर भी ये अजादी राष्टा इंडिका करता है तो sprints हमने देखा कि इसके क्या-क्या और शरीर गोड़ हैं जिसके कारण ये बहुत ज़ादा popular होता जा रहा है इवन इसमें जो विदिन प्रकार के तत्र रुपाए जाते हैं जैसे नेम्हिन हैं, नेमोलिजिन हैं, नेमोनाइज हैं, ये anti-oxidant substances हैं ये इसके constituents हैं और यही इसको anti-oxidant properties provide करते हैं तो ये जो हमारा नीज है, अजादी रष्टा इंडिका है, ये anti-oxidant की तरह भी काम करता है याने जो free radicals होते हैं, जो हमारे healthy tissues को नुक्सान पहुचाते हैं तो उनको पैदा होने से रोपता है, ये कम, उनकी quantity कम करता है, जिसकी वज़न से healthy tissues affected नहीं हो पाते और हम ज़ादा अपने आपको यांकी मैसूफ करते हैं या ये anti-aging effects भी देता है, ये inflammation को कम करता है, प्रदाहा को कम करता है और इसके कारण हमारे जो tissues होते हैं, उनको नुक्सान करने से रोपता है, उनका नुक्सान होने से रोपता है इसके अलावा जो ये है, एक बहुत अच्छा यूज़ है इसका, ये blood purifier की तरह काम करता है रत शोधन करता है, या रत का शुद्धी करन करता है ये जो property है, ये इसको uniqueness देती है in the medicinal properties तो हम बेसिकली ये देखा कि इसका जो generalized use है, या crude form में जो use है या इसके और शुदी गुन है, वो किस प्रकार से हैं और इन्हीं ये और शुदी गुनों का खजाना है और इसलिए इसका world में day by day बहुत ज़ारा use होता जारा है तो साथ ही मैं हम इसको homeopathic में जो use करते हैं, वो यारदा कर मदर गिंचर के form में यूज करते हैं तो चलिए मैं आपको बताती हूँ, ये homeopathic mother गिंचर के रूप में जो अजादे रश्टा इंडिका है वो किस प्रकार से काम करती है किन रोगों में ये काम करती है अजादे रश्टा इंडिका बेसिकली जो है वो फीवर के लिए आम तौर पे दी जाती है जो ऐसे फीवर जो आफ्टिनून में शुरू होते हैं लगभग सारे चार के आसपास और साड़े साथ बजे तक रहते हैं तो इस तरह के fever में usually दी जाती है और इन fever में patient को ठंड बिलकुल भी नहीं लगती है या कम से कम ठंड लगती है और साथ ही में उसको जो heat है वो basically feel होती है उसको face पे feel होती है palms में feel होती है और जो हमारे पैर के तलूए होती है उनमें ये heat महसूस होती है तो ये इस तरह के afternoon fever के लिए अजाड़े रश्टा इंडिका homeopathically use किया जाता है इसके साथ साथ में ये एक anti-malarial drug भी है ये anti-malarial use भी इसको किया जाता है ये truth pump में भी anti-malarial medicine के रूप में इस्टिमाल की जा सकती है फिर इसके अलावा हम देखते हैं ये rheumatism, ये rheumatoid arthritis जो होती है जिसमें basically जो joints होते हैं हमारे शरीर के उनका inflammation होता है उनने बहुत जादा pain रहता है redness रहती है, swelling होता है stiffness होती है, patient को चलने परने में बहुत जादा दिक्कत होती है तो इस तरह के rheumatoid arthritis के लिए भी जादे रिष्टा indica का mother trincture यूज किया जाता है इसके साथ साथ में अगर जो head है head के जो symptoms आते हैं वो basically इसको headache में दिया जाता है और इसका जो headache होता है इसमें patient को महसूस होता है throbbing type का feel होता है जैसे कि कोई चीज बहुत throb कर रही है तो ये feeling काती है right sided headache होता है जो आके right eye पर settle हो जाता है तो इस तरह के जो headaches होते हैं उसमें basically जाद इरश्टा indica का use किया जाता है साथ में face पे heat भी महसूस होती है तो यहां पर इसको एक comparison हो सकता है bellodona से bellodona में भी face पर heat जादा महसूस होती है throbbing pains होते है throbbing of carotides होती है high grade fever में होता है लेकिन उसमें जो heat होती है वो head में जादा महसूस होती है और बाकी जो activities होती है वो cold रहती है या ठंडी रहती है तो यह दूसरा use था अजाद रश्टा indica का और इसके अलावा यह जो gastric complaints में है true form में तरह देखा जाए तो यह gastric ulcers में भी दिया जाता है और यह ulcers को ठीक करने में साहिक है तो यह इसका जो homeopathic use है वो भी आप gastric ulcers में cover कर सकते हैं तो बहुत अच्छा use आता है skin के उपर skin के उपर हमने discuss किया यह acne में, pimples में, boils में, carbuncles में, abscesses में यह सारी के सारी जो conditions है इनमें इसको use किया जाता है अगर skin पर बहुत जार इचिंग हो रही हो रेशस हो रहे हो और साथ में heat भी है तो वहाँ पर भी azad रिष्टा Indica एक बहुत अच्छी medicine साबित होती है तो friends यह मैंने आपको azad रिष्टा Indica Mother Trincha के users बताए हैं और इसकी doses के बारे में मैं आपको बता देती हूँ कि इसका जो 10 से 15 drops one fourth cup of water में आप डाल लीजिए और दिन में तीन बार इसका seven करिए तो यह आपको बहुत जादा फाइदा पहुचाएगी यह मैंने इसकी सारी properties के बारे में आपको बताया और यह जो properties के साथ आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन मेरा advice है कि आप इससे homeopathic position के advice के according यूज़ करिए तो यह आपको और ज़रा फाइदा देगी I hope यह जानकरी आपको पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई है तो please like करिए, share करिए, subscribe करिए और bell icon पर ज़रूर प्रस करिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो का notification आपको मिल सके Thank you